देखें जब आप English बोलेंगे, in your mother tongue you know a lot of English words, for example, जब आप किसी के गहर में बैटे हैं और वो अपने बच्ची को बुला के बोलेंगे, फ्रिज से आइस निकाल कर ग्लास में जूस के साथ मिक्स करके गेस्ट को सर्व करो, तो यदि आप हिंदी नहीं जानते हैं, फिर भी आपको यकीन हैं कि आपको जूस मिलने वाला है, क्यूंकि आप गेस्ट हैं और उन्होंने बोला फ्रिज आइस ग्लास जूस मिक्स सर्व गेस्ट, तो यू नो और देन वन अड़ाफ लाक वर्ड्स इन इंग्लिश, तो जब आप बात करते हैं, तो आपको ये यकीन होना चाहिए कि आप अल्रेड़ी माहिर है, आपका बहुत ही बड़ा एक नेगेटिव पॉइंट है कि आज तक आपने ये नहीं रियलाइज किया कि आप इंग्लिश 80% जानते हैं, अगर आप लिख नहीं पाते हैं, कोई बात नहीं, मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि अगर आपके घर में टीवी है, तो आप इंग्लिश जानते हैं, आप गाव में हैं, या आप शहर में हैं, या आप इंडिया के किसी रिमोट कोने में हैं, फिर भी, आप जरूर इंग्लिश जानते हैं, देखिए, इंडिया में सिर्फ 1% of Indians know English, और अगर आपको इंग्लिश के knowledge नहीं होने के कारण तकलीफ महसूस हो रही है, तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आप already वो टॉप 1% से इंटराक्ट कर रहे हैं, उन से आपका लेना देना हो रहा है, इसलिए आपको तकलीफ हो रही है, कोई बात नहीं, आप ये decide कि आज से जो इंग्लिश आप जानते हैं, उसे आप बहतरीन तरीके से इस्तमाल करेंगे, बोलिए मेरे साथ, जो इंग्लिश मैं जानता हूँ, उसे मैं बहतरीन तरीके से इस्तमाल करूंगा, बहतरीन इंग्लिश खुद बखुद आ जाएगी, जो इंग्लिश मैं जानता हूँ उसे मैं बैतरीन तरीके से इस्तमाल करूंगा repeat after me बैतरीन English खुद बखुद मुझे आ जाएगी तो मैं ये बोल रहा था कि आपको 80% knowledge है 60% knowledge है 50% knowledge है English में फिर भी because of lack of practice आपको जिजक महसूस हो रही है तो lack of practice के साथ lack of confidence insecurity security, fear, hesitation ये सब आपको बहुत ही बड़ा डाइलमा में डाल रहे हैं आपको बहुत ही tension हो रहा है because of lack of confidence, fear hesitation, lack of practice lack of atmosphere वातावरण ना होने के कारण से, practice ना होने के कारण से, जिजक से, hesitation से fear से, डर से लोग हसेंगे लोग क्या कहेंगे लोग मुझे कैसे देखेंगे अगर मैं गलती किया ये सोच के आपको बहुत बुरा लग रहा है नमस्कार आप ये वीडियो से लेखिए और मुफ्ट में हिंदी से इगलिश आसानी से सीखिए प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू आपको से लेखिए झाल झाल